हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप देख रहे हैं Shahi Pathshala और मैं हूं बीके सिंह। ये यदि bpsc आपसे क्वेश्चन पूछता है, ट्रिक ज़्यादा कारगर है, खासकर bpsc या बड़े एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। लोगों का कहना है वो railway वाले ट्रिक रखते हैं, लेकिन गलत। railway वाला तो किसी भी तरह से उनको कभी भी क्रम नहीं पूछेगा, लेकिन आप बड़े एग्जाम की तैयारी करते हैं, आपसे क्रम पूछा जाएगा। जो ट्रिक रखा गया है यह क्रम सही है। 399 ईस्वी, फिर 518 ईस्वी, फिर 630 ईस्वी, फिर 7वीं सदी। पिछले दिनों हम लोगों ने घनानंद तक पढ़ लिया था और आप जानते हैं कि घनानंद के समय ही सिकंदर का आक्रमण भारत पर होता है और पोरस से उनकी काफ़ी लड़ाई होती है और पोरस के साथ लड़ाई में जब वहीं पर सिकंदर आगे नहीं बढ़ पाता है तो एक मैत्री संधि होती है पोरस के साथ और वहीं से फिर वापस सिकंदर लौट जाता है। आइए यहाँ से हम लोग आगे बढ़ते हैं और शुरू करते हैं। प्राचीन भारत पर विदेशी आक्रमण। भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण ईरान के हखामनी वंश के राजाओं ने किया था। यदि आपसे पूछा जाए कि भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण किसने किया था तो हखामनी वंश के राजाओं ने प्रथम विदेशी आक्रमण किया था। दूसरा पॉइंट, सिकंदर मेसीडोम के क्षत्रप फिलिप द्वितीय का पुत्र था तथा अरस्तु इनके गुरुजी थे, यानी अरस्तु का शिष्य है सिकंदर। ठीक है, फिलिप द्वितीय का पुत्र है और अरस्तु का शिष्य था। आइए तीसरा पॉइंट है सिकंदर का सेनापति सेल्यूकस निकेटर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेल्यूकस का सेनापति सेल्यूकस निकेटर एवं जल सेनापति निर्याकस था। ये दोनों बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला पॉइंट, सिकंदर के घोड़े का नाम बोकाफेला या बोकाफला, दोनों प्रकार का नाम लिखा हुआ मिलेगा आपको था। अगला, भारत विजयी अभियान के तहत सिकंदर ने 326 ईस्वी पूर्व में काबुल होते हुए हिंदकुश पर्वत को पार किया। पोरस और सिकंदर के बीच झेलम नदी के किनारे वितस्ता या हाइडेस्पीच का युद्ध हुआ, जिसमें पोरस की हार हुई। यह यूनानी लेखकों का कहना है कि पोरस की हार हुई, लेकिन जो भारतीय लेखक हैं, जो चीनी लेखक हैं, इनका कहना है कि पोरस के साथ सिकंदर की जो लड़ाई हुई वो बहुत आक्रामक थी और पोरस हारे नहीं थे। अंत में जब सिकंदर ने देखा कि मैं यहाँ पर लड़ाई जीत नहीं पा रहा हूँ, तो उन्होंने अपने चालाकी से उनके साथ मैत्री संधि कर ली थी, क्योंकि सिकंदर कोई साधारण व्यक्ति नहीं था, वो बहुत बड़े योद्धा थे और क्रूर थे। उनके क्रूरता की कहानी जब आप उनके इतिहास को पढ़ेंगे तो वहाँ पर देखेंगे वो कितने क्रूर थे। उन्होंने अपने गुरुजी के भाई यानी अरस्तु के बड़े भाई की हत्या कर दी थी। एक सिकंदर के पापा फिलिप द्वितीय के मित्र थे, उनकी भी हत्या सिकंदर ने करवा दी थी। छोटे-छोटे बात पर उन्होंने कितनी बड़ी-बड़ी, कितनी अधिक संख्या में हत्याएं करवाई। जहां जब वो किसी क्षेत्र को जीतते थे, विजीत करते थे, तो वहाँ के महिलाओं को सैनिकों के बीच भेज दिया जाता था या सैनिकों को छूट दे देते थे और उसके बाद जो बच्चे होते थे उसको भाला पर ले करके पूरे साम्राज्य में घुमा दिया जाता था लोगों में भय पैदा करने के लिए। तो इतने क्रूर शासक ऐसा नहीं हो सकता है कि पोरस के साथ उदार हो जाएं, ऐसा कम है। तो खैर अलग-अलग इतिहासकारों को अलग-अलग मानना है, यहाँ आपको जो लिखा हुआ यही लेकर चलना होगा। लेकिन भारतीय इतिहासकारों पर हमें विश्वास करना चाहिए। हमारा देश गुलाम रहा और अंग्रेज़ों ने जिस प्रकार से हमें इतिहास सौंपा, हमें इतिहास बताया, हम आज भी उसी ढर्रे पर, उसी राह पर चलते हैं। आइए अगला पॉइंट है, सिकंदर की सेना ने ब्यास नदी को पार करने से इनकार कर दिया। तो यहाँ पर भी ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस नदी को पार करने से इनकार कर गया था सिकंदर की सेना ने, ब्यास नदी को पार करने से। यहाँ पर एक दूसरा मत यह भी है कि जब पोरस से उनकी लड़ाई हुई थी तो उसकी सेना, यहाँ पर घनानंद का शासन था, नंदवंश का शासक था घनानंद। घनानंद की एक विशाल सेनाएं थी। इसके भय से उनकी सेना के मन में हुआ कि यदि घनानंद से हमारी लड़ाई हुई तो हम में से कोई नहीं बचेगा। इस भय से वो लड़ने से इनकार कर गए थे और उन्हें वापस लौटना पड़ा। अगला पॉइंट है, सिकंदर का निधन तीन सौ तेईस ईस्वी पूर्व में बेबीलोन में हो गया। बेबीलोन एक जगह का नाम है जहाँ पर सिकंदर की मृत्यु हो गई। ये ईस्वी ये भी आपको याद रखना है, तीन सौ तेईस ईस्वी। आइए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर है कौटिल्य का अर्थशास्त्र राजनीति शास्त्र पर आधारित है। कौटिल्य ने एक पुस्तक लिखी अर्थशास्त्र। तो अर्थशास्त्र हम लोग जिन्हें जनरली इकोनॉमिक्स जानते हैं, लेकिन कौटिल्य का जो अर्थशास्त्र है वह राजनीति शास्त्र पर, कश्मीर के इतिहास पर जो है वह लिखा गया है। एक ट्रिक है यहाँ पर, चाणक्य के बारे में जानकारी के प्रमुख स्रोत। तो मूवी चाणक्य, ठीक है, मुंह का मतलब मुद्रा राक्षस किसने लिखा है? विशाख दत्त ने। मुद्रा राक्षस किसने लिखी है? विशाख दत्त ने। उसके बाद चाणक्य, यानी चाणक्य के षड्यंत्र का वर्णन है। मूवी चाणक्य में क्या है? मुद्रा राक्षस विशाख दत्त ने लिखा है और इसमें चाणक्य के षड्यंत्र का वर्णन किया गया है। अगला पॉइंट है, विशाख दत्त कृत मुद्रा राक्षस में चाणक्य के षड्यंत्र पर प्रकाश पड़ता है। इसी ट्रिक को यहाँ पर विस्तारित लिख दिया गया है। जस्टिन ने, इतिहासकार हैं, चंद्रगुप्त की पहचान सेंड्रोकोटस के रूप में की है। तो सेंड्रोकोटस किसका नाम है? चंद्रगुप्त मौर्य का। पूछे जाएगा यदि सेंड्रोकोटस किसका नाम है तो आपको जवाब देना है चंद्रगुप्त मौर्य का। यानी जस्टिन एक लेखक है, इतिहासकार हैं, उन्होंने सेंड्रोकोटस किसको कहा है? चंद्रगुप्त मौर्य को कहा है। अशोक पहला शासक था जिसने शिला पर लेख लिखवाना प्रारंभ किया है। मौर्य साम्राज्य में ही हम लोग अशोक को भी पढ़ते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पर लिया है कि अशोक पहला शासक था जिसने शिला पर लेख लिखना प्रारंभ करवाया था।
आइए अगला है, अशोक के शिलालेखों की भाषा प्राकृत है तथा लिपि ब्राह्मी। ये दोनों बात बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जितने अच्छे से इस बात को याद रख सकते हैं। अशोक के शिलालेखों की भाषा क्या है? प्राकृत है और लिपि क्या है? ब्राह्मी है। तो भाषा प्राकृत और लिपि ब्राह्मी। अगला पॉइंट है, अशोक के उत्तर पश्चिम शिलालेखों में खरोष्ठी तथा अरमाइक लिपि का प्रयोग हुआ है। यहाँ पर क्या है? ब्राह्मी लिपि, लेकिन कह रहा है कि उत्तर पश्चिम के जो शिलालेख हैं उसमें खरोष्ठी तथा अरमाइक, खरोष्ठी भी लिपि है और अरमाइक भी लिपि है, इस दोनों लिपि का भी प्रयोग हुआ है। आइए यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में हम लोग शुरू करेंगे पढ़ना। चंद्रगुप्त मौर्य जो 323 ईस्वी पूर्व से लेकर के दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व तक का है। 323 ईस्वी पूर्व में ही आप जान रहे हैं, पीछे हम लोगों ने अभी पढ़ा है कि सिकंदर की मृत्यु हो गई थी। आइए, मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। अगला पॉइंट है, चंद्रगुप्त मौर्य की चंद्रगुप्त संज्ञा का प्राचीनतम साक्ष्य रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से मिलता है। रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से मिलता है। क्या मिलता है? चंद्रगुप्त संज्ञा का प्राचीनतम साक्ष्य। ठीक है, आइए, चंद्रगुप्त के गवर्नर पुष्यगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। तो यदि आपसे पूछा जाएगा कि सुदर्शन झील का निर्माण किसने करवाया था, तो बोलेंगे मौर्य शासकों ने, मौर्य काल में हुआ था। या नाम रहेगा तो आप बोल देंगे चंद्रगुप्त में, गवर्नर का नाम रहेगा पुष्यगुप्त ने करवाया था, ऐसा भी। लेकिन जनरली शासक का नाम पूछा जाता है, आपका चंद्रगुप्त मौर्य आएगा। ठीक है, अगला एक ट्रिक है यहाँ पर चंद्रगुप्त के बारे में सामान्य जानकारी। यहाँ पर क्या है, चाहूँ मैं, चाहूँ मैं, ये तीन वर्ड आपका ट्रिक है, लेकिन एक गाने के तरह सेट करने के लिए मैंने ट्रिक को बनाया, चाहूँ मैं या ना। तो चा मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, हूँ मतलब हेलना और मैं मतलब मेगास्थनीज। चा मतलब चंद्रगुप्त मौर्य जो है, चंद्रगुप्त मौर्य का जन्म 345 ईस्वी पूर्व में हुआ था। हूँ मतलब हेलेना, उनकी शादी किससे हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य की शादी हेलेना के साथ हुआ था। और मैं का मतलब मेगास्थनीज से है, मैं का मतलब क्या है? मेगास्थनीज से। सेल्यूकस का राजदूत मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में आया था, मेगास्थनीज चंद्रगुप्त के दरबार में आया था। आइए अगला पॉइंट है, 305 ईस्वी पूर्व में यूनानी शासक सेल्यूकस एवं चंद्रगुप्त के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें संभवतः सेल्यूकस पराजित हुआ था। तीन सौ पाँच, पाँच ईस्वी पूर्व में यूनानी शासक सेल्यूकस एवं चंद्रगुप्त के मध्य युद्ध हुआ, जिसमें संभवतः सेल्यूकस क्या हुआ, पराजित हुआ था। सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना, यही शादी हुई है ना, हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करवा दिया था। पराजित होने के बाद उन लोगों के बीच एक संधि भी होगी और संधि होने के बाद क्या हुआ, सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना का विवाह चंद्रगुप्त मौर्य से करवा दिया था। चाहू में या नामे भी है हेलेना, हेलेना कौन है? चंद्रगुप्त मौर्य की पत्नी।
आइए अगला पॉइंट है, सेल्यूकस ने अपना एक राजदूत मेगास्थनीज, आया यहाँ पर मेगास्थनीज, मेगास्थनीज, मेगास्थनीज सेल्यूकस का राजदूत था। यही पर यही पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है कि सेल्यूकस ने अपना एक राजदूत मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। ये हम लोग पढ़ चुके हैं ये दोनों बात। यहाँ से अगला पॉइंट है, एक ट्रिक के रूप में है, चंद्रगुप्त के बारे में सामान्य जानकारी का एक ट्रिक है, चंद्रभद्र जैसे करना शब। चंद्र और भद्र के जैसा सबको करने के लिए कह रहा है कि चंद्रभद्र जैसे करना सब। ये हुआ ट्रिक का भाव। अब इसका अर्थ और या विस्तार देख लेते हैं। चंद्र मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। भद्र का मतलब भद्रबाहु है। जैनी गुरु भद्रबाहु से चंद्रगुप्त ने जैन धर्म की दीक्षा ली थी। यहाँ से एक बात और पता चला आपको कि चंद्रगुप्त मौर्य जो है वह किस धर्म के अनुयायी थे, तो आपको जवाब देना है जैन धर्म के अनुयायी थे। अगला है जय, चंद्र भद्र जैसे, तो जय और से, जय मतलब जैन, यानी जैन चंद्रगुप्त जैन धर्म के अनुयायी था। से मतलब सेंड्रोकोटस, चंद्रगुप्त को यूनानी ग्रंथों में सेंड्रोकोटस कहा जाता है। चंद्रगुप्त मौर्य को यूनानी ग्रंथ में क्या कहा जाता है? सेंड्रोकोटस। आइए करना, जैसे हो गया, जय मतलब जैन, से मतलब सेंड्रोकोटस, करना मतलब कर्नाटक। कर्नाटक का संबंध चंद्रगुप्त मौर्य से है। क्या है? चंद्रगुप्त की मृत्यु कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में उपवास के दौरान हो गई थी। सब मतलब श्रवण बेलगोला से ही है। शब यहाँ जो लिए हैं, सब का मतलब श्रवण बेलगोला में, कर्नाटक के श्रवण बेलगोला में चंद्रगुप्त की मृत्यु हुई। तो इस प्रकार से यहाँ पर आपको ये ट्रिक याद रखना है, चंद्रभद्र जैसे करना सब। चंद्र मतलब चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश का संस्थापक, भद्र मतलब भद्रबाहु, जिन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य को जैन धर्म की दीक्षा दी थी। जैसे में जय मतलब जैन, जैन धर्म के अनुसार, से मतलब सेंड्रोकोटस, चंद्रगुप्त मौर्य को यूनानी ग्रंथ में सेंड्रोकोटस कहा जाता है। करना मतलब कर्नाटक में उनकी मृत्यु हुई थी। सब मतलब श्रवण बेलगोला, श्रवण बेलगोला कहाँ हुआ? कर्नाटक में। यहाँ पर एक बहुत इंटरेस्टिंग ट्रिक है, 49 नंबर, सेल्यूकस ने चार प्रांत चंद्रगुप्त को दिया। सेल्यूकस ने जो चार प्रांत चंद्रगुप्त को दिया था वो याद रखना है, कौन कौन है, तो उसका ट्रिक है रात में कान का चंद्रगुप्त को दिया। चंद्रगुप्त को दिया, ये तो आप जान रहे हैं कि चंद्रगुप्त को दिया, तो क्या दिया? रात में कान का, यानी कान में पहनने का कुछ चंद्रगुप्त को दिया। ये भाव है ट्रिक का। अब अर्थ देख लेते हैं। रात मतलब हेरात, रात मतलब क्या हुआ? रात का अर्थ हुआ हेरात, में मतलब मकरान, का मतलब कंधार, नहीं कान मतलब कंधार, का मतलब काबुल। ये चार प्रांत हेरात, मकरान, कंधार और काबुल, ये चार प्रांत चंद्रगुप्त को दिया था। तो आप ट्रिक के क्या याद रखेंगे? रात में कान का चंद्रगुप्त को दिया। रात मतलब हेरात, में मतलब मकरान, कान मतलब कंधार, का मतलब काबुल।
ठीक है, आगे है अगला पॉइंट है, अंतिम समय में चंद्रगुप्त मौर्य ने जैन साधु भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी। चंद्रभद्र में भी ये वर्ड आया था, भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी। आइए अगला पॉइंट है, चंद्रगुप्त ने अपना अंतिम समय श्रवण बेलगोला मैसूर कर्नाटक में स्थित चंद्रगिरी पहाड़ी के करीब दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व में उपवास के दौरान हुई थी। इस पॉइंट को भी हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं। अगला पॉइंट है, सौराष्ट्र प्रदेश में वैश्य पुष्यगुप्त चंद्रगुप्त के राज्यपाल के रूप में कार्य कर रहा था तथा इसी ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। किसने? पुष्यगुप्त ने। बिंदुसार, चंद्रगुप्त के बाद हम लोग बिंदुसार को पढ़ते हैं। बिंदुसार को वायु पुराण में भद्रसार तथा जैन ग्रंथों में सिंहसेन कहा जाता है। ये दोनों वर्ड आपको याद रखने हैं। बिंदुसार को वायु पुराण में क्या कहा जाता है? भद्रसार कहा जाता है और जैन ग्रंथों में सिंहसेन कहा जाता है। ये दोनों बात आप अच्छी तरह से याद कर लेंगे। पॉइंट अगला है, फ्लीट ने बिंदुसार को अमित्रघात कहा है। फ्लीट ने बिंदुसार को क्या कहा है? अमित्रघात, जिसका अर्थ होता है शत्रुओं का वध करने वाला। अमित्रघात शत्रुओं का वध करने वाला अर्थ है। और फ्लीट ने कहा, ये नाम भी याद रखना है कि किसने कहा है, फ्लीट ने कहा है। अगला पॉइंट है, दिव्यावदान में बिंदुसार के समय में तक्षशिला में हुए दो विद्रोह का वर्णन है, जिसे दबाने के लिए बिंदुसार ने अशोक और सुसीम को भेजा था। फिर से मैं इसको सुना देता हूँ। दिव्यावदान में बिंदुसार के समय में तक्षशिला में हुए दो विद्रोह का वर्णन है, जिसे दबाने के लिए बिंदुसार ने किसको भेजा था? अशोक को और सुसीम को। वही अशोक जो सम्राट है, अशोक सम्राट या अशोक महान। आइए, यूनानी शासक एंटियोकस ने बिंदुसार के दरबार में डायमेकस नामक राजदूत को भेजा था, जिसे मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी माना जाता है। यूनानी शासक एंटियोकस ने बिंदुसार के दरबार में डायमेकस नाम के राजदूत को भेजा था, जिसे मेगास्थनीज का उत्तराधिकारी कहा जाता है। अगला पॉइंट है, प्लिनी के अनुसार मिस्र के राजा फिलाडेल्फस टालमी द्वितीय, फिलाडेल्फस कौन? टॉलमी द्वितीय ने पाटलिपुत्र में डियानोसियस यानी डायनोसियस जिसको बोलते हैं, नाम के एक राजदूत को भेजा था। अगला पॉइंट है, बिंदुसार की सभा में 500 सदस्यों वाली एक मंत्री परिषद थी, जिसका प्रधान खल्लाटक था। बिंदुसार की सभा में 500 सदस्यों वाली एक मंत्री परिषद थी, जिसका प्रधान खल्लाटक था। छात्रों, जो लोग हमारा वीडियो देख रहे हैं, आज मैं एक ट्रिकी GS में ही पॉलिटी का एक वीडियो अपलोड करूंगा, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बहुत ही ज़्यादा वहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। निश्चित रूप से वो वीडियो आपको देखना है, क्योंकि पॉलिटी में सबसे अधिक प्रश्न जो है वहीं से पूछे जाते हैं। मैंने उनका ट्रिक बनाया, ट्रिक काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो आप लोगों को वो ज़्यादा पसंद आने वाला है।
इसलिए वो देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। आइए अगला पॉइंट है, बिंदुसार आजीवक संप्रदाय का अनुयायी था। यह किस संप्रदाय के अनुयायी थे? आजीवक संप्रदाय के। चाणक्य ने तीन मौर्य राजाओं के राज्य का संचालन किया था। चाणक्य का उत्तराधिकारी राधागुप्त बने। जब चाणक्य नहीं रहे तो इनका उत्तराधिकारी कौन बना? राधागुप्त। चाणक्य के बारे में कहा जाता है कि वह तीन मौर्य साम्राज्य यानी राजा के संचालक का काम किए। शुरू कहाँ से हुआ था? चंद्रगुप्त मौर्य से। यहाँ पर एक बहुत अच्छी ट्रिक भी है और बहुत इम्पॉर्टेंट भी है, दोनों अच्छा भी है और इम्पॉर्टेंट भी है। तो ये ट्रिक है क्या? चीनी यात्री के भारत आने का क्रम है। तो ट्रिक हम समझते हैं, चीनी यात्री को फांसी हुई। ट्रिक क्या है? भाव ट्रिक का है कि चीनी यात्री को फांसी हुई। तो चीनी यात्री के बारे में हम बता रहे हैं फांसी हुई है, तो ठीक है। तो फा मतलब फाहियान, फा मतलब फाहियान। फाहियान के बारे में देखिए क्या लिखा है कि चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको विक्रमादित्य कहा जाता है, के समय में तीन सौ निन्यानवे ईस्वी में भारत आए थे। फांसी में सी हुआ, सी मतलब संयोगन, सी मतलब संयोगन। यह पाँच सौ अठारह ईस्वी में भारत आया। तीन वर्षों में बौद्ध प्राप्तियां एकत्रित की, मतलब बौद्ध धर्म के बारे में जानकारियां इकट्ठा करने के लिए संयोगिन भारत आया था। हु मतलब हुएन सांग, फांसी हुई में हु में है तो हु का अर्थ क्या हुआ? हुएन सांग। हु मतलब हुएन सांग हर्षवर्धन के शासनकाल में 630 ईस्वी में भारत की यात्रा पर आया था। एक बार क्वेश्चन में इनका क्रम भी पूछा था। तो समझिए यदि BPSC आपसे क्वेश्चन पूछता है कि क्रम क्या है, तो फांसी हुई आपको याद रखेगा। चीनी यात्री को फांसी हुई तो आपका क्रम कभी भी उल्टा पुल्टा होगा? कभी नहीं होगा। इसलिए ट्रिक ज़्यादा कारगर है, खासकर BPSC या बड़े एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से। लोगों का कहना है वह railway वाले ट्रिक रखते हैं, लेकिन गलत। railway वाला तो किसी भी तरह से उनको कभी भी क्रम नहीं पूछेगा, लेकिन आप बड़े एग्जाम की तैयारी करते हैं, आपसे क्रम पूछा जाएगा। हुई में ई है, ई फॉर इत्सिंग। यह सातवीं सदी के अंत में भारत आया था। जो ट्रिक रखा गया है यह क्रम से ही है, तीन सौ निन्यानवे ईस्वी, फिर पाँच सौ अठारह ईस्वी, फिर छः सौ तीस ईस्वी, फिर सातवीं सदी। तो चार चारों चार के चारों यात्री जो है वह भारत जो आए थे वह क्रम से मैंने ट्रिक में लिया है। आइए एक पॉइंट मैंने लिखा है, देखिएगा पॉइंट कितना इंपॉर्टेंट है। ह्वेन सांग को यात्रियों का राजकुमार, नीति का पंडित, वर्तमान शाक्यमुनि कहा जाता है। वह नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने तथा बौद्ध धर्म, बौद्ध ग्रंथ संग्रह करने भारत आए थे।
तो ये है आपका बहुत सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीनी यात्री को फांसी हुई। यहाँ पर जितने पॉइंट हैं सब के सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। करीब चार वर्ष के सत्ता संघर्ष के बाद अशोक का विधिवत राज्याभिषेक दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में हुआ। राज्याभिषेक से संबंधित शिलालेखों में अशोक ने स्वयं को बुद्ध शाक्य कहा है। राज्याभिषेक से संबंधित शिलालेख में अशोक ने खुद को क्या कहा है? बुद्ध शाक्य। दिव्यावदान में अशोक की माता का नाम शुभद्रांगी मिलता है। अशोक की माता का नाम क्या मिलता है? शुभद्रांगी। ये याद रखिएगा, शुभद्रांगी। अभिलेखों में अशोक को देवा नाम प्रिय एवं राजा के संबोधन से संबोधित किया है। देवा नाम प्रिय और राजा, दोनों नाम आप याद रखेंगे, देवा नाम प्रिय भी और राजा भी। सर्वप्रथम मास्की एवं गुर्जरा, मास्की एवं गुर्जरा अभिलेखों में अशोक का नाम अशोक मिलता है। तो अशोक का नाम अशोक किस अभिलेख में मिलता है? तो आपका उत्तर होगा मास्की एवं गुर्जरा अभिलेख में। पुराणों में अशोक को अशोकवर्धन के नाम से उल्लेखित किया गया है। पुराणों में अशोक को क्या कहा गया है? अशोकवर्धन। कलहन के राज तरंगिणी के अनुसार अशोक ने कश्मीर में वितस्ता नदी के किनारे श्रीनगर नामक नगर की स्थापना की। ये आपको याद रखना है कि श्रीनगर की स्थापना किसने की थी, तो आपका उत्तर हो जाता है अशोक ने। श्रीनगर की स्थापना किसने की? तो अशोक ने। ठीक है, कहाँ पर? वितस्ता नदी के किनारे। अगला है हाथी गुफा अभिलेख से पता चलता है कि संभवतः कलिंग पर नंदराज नाम का राजा शासन करता था। कलिंग पर नंदराज नामक राजा शासन करता था। अशोक ने लगभग दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था। इसी कलिंग पर आक्रमण के बाद यहाँ वहाँ इतना भयानक युद्ध हुआ था, इतने मार काट हुए थे कि वह देखकर अशोक का हृदय बदल गया, पिघल गया। अगला पॉइंट है कलिंग युद्ध के विषय में अशोक के तेरहवें अभिलेख में विस्तृत वर्णन मिलता है। यानी आपसे पूछेगा कि कलिंग युद्ध के जानकारी किस अभिलेख में मिलता है, तो आपको बोलना है कि तेरहवां अभिलेख जो है इसमें कलिंग युद्ध के जानकारी मिलता है। अगला पॉइंट है ह्वेन सांग के अनुसार अशोक को उपगुप्त नामक अरहंत ने बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। अगला है भाब्रू शिला अभिलेख। भाब्रू लघु शिला अभिलेख में अशोक के धम्म का उल्लेख मिलता है। इसी शिलालेख में बौद्ध पुस्तकों या बौद्ध धर्मोपदेशों का वर्णन मिलता है। भाब्रू लघु शिलालेख में अशोक के धम्म का उल्लेख मिलता है और इसी शिलालेख में बौद्ध पुस्तकों या बौद्ध धर्मोपदेशों का वर्णन भी मिलता है।
अगला पॉइंट है, अभिलेखों के द्वारा प्रजा को संदेश देने की प्रेरणा अशोक को संभवतः ईरानी शासक डेरियस, डेरियस का ही नाम है दारा प्रथम, उन्हीं से मिलती है। अशोक को शिलालेख लिखने की जो प्रेरणा है वो किन से मिलती है? डेरियस या दारा प्रथम से मिलती है। अगला पॉइंट है, अब तक प्राप्त हुए 40 अभिलेखों में तीन लिपियों का प्रयोग किया गया है, ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक व अरमाइक। ग्रीक जो है या अरमाइक जो है दोनों मिलाकर एक ही लिपि है। अगला पॉइंट है, अशोक ने राष्ट्रीय भाषा एवं लिपि के रूप में क्रमशः पाली भाषा और ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया। राष्ट्रीय भाषा हो गया पाली और राष्ट्रीय लिपि क्या हुआ? ब्राह्मी। आइए अगला पॉइंट है, 1750 ईस्वी में टी पैंथलर ने सर्वप्रथम दिल्ली में अशोक के स्तंभ का पता लगाया, किंतु अठारह ईस्वी में सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप को इन्हें पढ़ने के पढ़ने में सफलता मिली। ये दोनों भी बहुत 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 इंपॉर्टेंट है कि अशोक के स्तंभ का पता किसने लगा था? टी पैंथलर ने, जबकि पढ़ने में सफलता किसको मिली थी? जेम्स प्रिंसेप को। तो टी पैंथलर ने पता लगाया, टी पैंथलर ने पता लगाया और जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा, जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा, पैंथलर ने पता लगाया, प्रिंसेप ने पढ़ा। ठीक है, अगला पॉइंट है, पहला अभिलेख गुप्त साम्राज्य समुद्रगुप्त की प्रसिद्ध प्रयाग प्रशस्ति है, जिनकी रचना कवि हरिसेन ने की थी। सम्राट समुद्रगुप्त की प्रसिद्ध प्रयाग प्रशस्ति है, ठीक है, जिनकी रचना किसने की थी? हरिसेन ने। अगला पॉइंट है, सातवें एवं आठवें शिलालेख में अशोक के तीर्थ यात्राओं का उल्लेख है। तेरहवें में क्या पढ़े हम लोग अभी? कि कलिंग युद्ध का वर्णन है, कलिंग पर विजय का वर्णन है। सातवें आठवें शिलालेख में उनके तीर्थ यात्राओं का वर्णन है। सातवें आठवें शिलालेख में अशोक के तीर्थ यात्राओं का वर्णन है। आइए, सातवें एवं आठवें शिलालेख में तीर्थ यात्राओं का वर्णन है, ये पॉइंट पढ़ चुके हैं। 51 नंबर एक ट्रिक है, मौर्यकालीन प्रांत एवं उनकी राजधानी। मौर्य काल में अलग अलग प्रांत में बटा हुआ था और उनकी राजधानी कहाँ कहाँ थी, ये एक ट्रिक के माध्यम से पढ़ते हैं। ट्रिक मैं जैसे बोलूँगा इसी तरह से आप पढ़ेंगे तो जल्दी हो जाएगा आपको याद। अब जानी उत्तर शिला दक्षिण सुवर्णा प्राची पटल कालीसाले। पुनः मैं एक बार ट्रिक बोल देता हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिएगा और दोहराइएगा भी। अब जानी उत्तर शिला दक्षिण सुवर्णा प्राची पटल कालीसाले। तो अब इसका विस्तार समझते हैं, इसका मीनिंग समझते हैं। अब मतलब अवंती, जानी मतलब उज्जैनी, अब मतलब अवंती और इसकी राजधानी क्या था? अवजानी मतलब उज्जैनी। तो अवंती की राजधानी उज्जैनी हो गया। दूसरा है उत्तरशिला। उत्तर मतलब उत्तरापथ, उत्तर मतलब उत्तरापथ, शिला मतलब तक्षशिला, उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला। उत्तरशिला मतलब उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला। दक्षिण सुवर्णा, दक्षिणापथ, और सुवर्णा मतलब सुवर्णगिरी, दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी। दक्षिणापथ की राजधानी कहाँ हुई? सुवर्णगिरी। दक्षिण सुवर्णा यानी दक्षिणापथ की राजधानी सुवर्णगिरी। प्राची पटल, प्राची पटल का मतलब हुआ प्राची तो प्राची जगह का ही नाम है, प्रांत का ही नाम है, और पटल का मतलब पाटलिपुत्र। प्राची की राजधानी पाटलिपुत्र थी, प्राची की राजधानी पाटलिपुत्र। ट्रिक में क्या हुआ? प्राची पटल। आ काली शाली का मतलब काली मतलब कलिंग, काली मतलब कलिंग, शाली मतलब तोशली, शाली मतलब तोशली, कलिंग की राजधानी तोशली, काली शाली कलिंग की राजधानी तोशली। इसी कलिंग पर विजय किसने पा लिया था? अशोक ने। अब यहाँ पर एक ट्रिक है, नए लड़कों के लिए या नए स्टूडेंट्स को नहीं होगा, लेकिन आप पुराने तभी होंगे जब आप इसको अभी से पढ़ते चलेंगे। पुराने स्टूडेंट्स को यह ट्रिक बहुत कारगर है। यह ट्रिक तो ट्रिक है पम अधम नीतीश प्रव विकज। पम अधम नीतीश प्रव विकज में प मतलब पशुबलि की निंदा। पहला ये क्रम से है, शिलालेखों का जो है क्रम से है, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आठवां, इस प्रकार से ये क्रम से है। तो पम में प का मतलब पशु बलि की निंदा, पशु बलि की निंदा किसमें की गई है? पहला में। म, म मतलब मनुष्य एवं पशु चिकित्सा का वर्णन। जब आपको ऑप्शन में रहेगा ना तो इसी ट्रिक से गारंटी छटता है, मैंने कई बार देखा है, आप भी देखेंगे। इसलिए ट्रिक को कभी यह नहीं सोचिए कि ये बेकार है। जब कभी भी आप एग्जाम देंगे, चार विकल्प आपके सामने होगा, तो इसी पम अधम नीति नीतीश प्रविकज से आप ऑप्शन का चयन कर लेंगे और उत्तर सही होगा, क्योंकि एक एक वर्ड पर बना है, आप यहाँ देख रहे हैं। अ से अधिकारियों का निर्देश देना, ध से धर्म के शीर्ष नियमों की व्याख्या, म से महामात्रों की नियुक्ति, नी से नियंत्रण यानी आत्मनियंत्रण, और सातवां आठवां अभिलेख हम लोग पीछे भी पढ़े थे कि इसमें तीर्थ यात्राओं का वर्णन है। सातवें आठवें अभिलेख में तीर्थ यात्राओं का वर्णन है। तो इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं बता दूं कि यह सातवां आठवां है और पहला है पशुबलि की निंदा और सातवां आठवां तीर्थ यात्रा का वर्णन, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी भी इंपॉर्टेंट है लेकिन उनमें से ये आगे है। आइए कुछ और भी ट्रिक है। सातवां आठवां में क्या है? तीर्थ यात्रा का वर्णन, पीछे भी हम लोगों ने देखा। नौवां में है नीतीश में तालव्य होता है, सच्ची भेंट एवं शिष्टाचार का वर्णन है। दसवां क्या है? प्रजाहित का संदेश, प्रव विकज ऐसे है, तब प्र मतलब प्रजाहित का संदेश, वो प्रव में वरदान धम्म का वर्णन। यही कलिंग युद्ध के बाद उन्होंने धम्म नीति को अपना लिया था।
बारहवां अभिलेख में क्या है? विचारों का सम्मान। और तेरहवें अभिलेख में हम लोग पीछे पढ़ चुके हैं कि कलिंग युद्ध का वर्णन है। और चौदहवां अभिलेख में क्या है? जनता को धार्मिक जीवन जीने का संदेश। तो आपके पास चार मैं इंपॉर्टेंट कर देता हूँ। एक चौदहवां, जनता को धार्मिक जीवन जीने का संदेश। तेरहवां, कलिंग युद्ध का वर्णन। छठा सॉरी सातवां और आठवां तीर्थ यात्रा का वर्णन। और दसवां प्रजाहित का संदेश। और पीछे हम लोग देख चुके हैं, मैं यहाँ भी आप लोगों को बताया कि पहला जो है पशु बलि की निंदा, ये आपको बहुत ज़रूरी है याद रखना। पॉइंट है यहाँ पर, अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख रुम्मी देई एवं सबसे लंबा अभिलेख सातवां सातवां जिसमें तीर्थ यात्राओं का वर्णन है। अगला पॉइंट है, अंतिम मौर्य सम्राट कौन थे? बृहद्रथ। अंतिम मौर्य सम्राट कौन थे? बृहद्रथ। यदि आप ट्रिक याद रखते हैं तो इस चैप्टर से रिलेटेड मैक्सिमम क्वेश्चन पर आप सफलता पाएंगे, हल कर लेंगे, क्योंकि मैंने ट्रिक उसी प्रश्न का बनाया है जो ज़्यादा पूछे जाते थे, जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होते थे, जिस प्रश्न को अलग-अलग परीक्षाओं में मैक्सिमम टाइम्स पूछा गया था, मैंने उसको ट्रिक में शामिल किया है। इसलिए ट्रिक आपके लिए बहुत अधिक इम्पोर्टेंट हो जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।